सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे, सोशल मीडिया पर एक ये मैसेज वायरल हो रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि अगर आप लोग नहीं लड़ोगे तो दो हज़ार चौबीस तक आंगनबाड़ी सेंटर नहीं बचेंगे, यानी बंद कर दिए जाएंगे। तो आइए देखते हैं इस वायरल खबर की क्या सच्चाई है, ताकि इस तरह की फर्जी जानकारियां और जो कुछ डराने वाली भी जानकारियां होती हैं उनको आप थोड़ा इग्नोर किया करें। अभी हम इन सभी जानकारियों की तरफ बढ़ेंगे, उससे पहले आपको बता दें कि नीलम श्रीवास्तव बहन हैं जिन्होंने ऑल इंडिया चैनल को ज्वाइन किया है और ऑल इंडिया चैनल की मेंबर बनी है। तो ऑल इंडिया चैनल को ज्वाइन करके मेंबर बनने की बहन नीलम श्रीवास्तव को ऑल इंडिया की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। साथ ही साथ ये दूसरी नंबर पर बहन है जिन्होंने ऑल इंडिया चैनल को ज्वाइन किया है। अभी तक दो बहनों ने ऑल इंडिया चैनल को ज्वाइन कर रखा है। अब चलते हैं आगे। ज्वाइन करने के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। बाकी सब्सक्राइब वाला जो आपका बटन होता है वहीं पर आपको ज्वाइन का बटन मिलता है, वहीं से ज्वाइन का प्रोसेस शुरू होता है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल हम बढ़ते हैं अपनी खबरों की तरफ। आपको बता दें कि ये हरियाणा राज्य से कुछ चौंकाने वाली जानकारियां हैं, कुछ वायरल मैसेज हैं। मैंने कुछ और अच्छे से जब ध्यान दिया तो मैंने नोटिस किया कि यहां पर कई जानकारियां ऐसी भी हैं इसमें जो कि अगर आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये आप लोगों को समझ में आएगा। तो पहले तो ये देखो कि ये मैसेज किसका है। इसमें लिखा है आपकी बहन छोटा गहलवात और फोन नंबर इस तरीके से उनका दिया गया और एक ये मैसेज फॉरवर्ड करके ऑल इंडिया को भेजा गया। फिलहाल मैं बता दूं कि ऑल इंडिया इस खबर का जो है पुष्टि नहीं करता है। बाकी आपको बता दें वायरल खबर के तौर में क्या-क्या चर्चाएं हो रही हैं और आपको किन बातों का ध्यान रखना है। इसमें लिखा है आंगनबाड़ी वर्कर हेल्पर बहनों से अनुरोध है कि जिला सचिवालय में छब्बीस अप्रैल को इकट्ठा होकर के अपनी मांग मुद्दों को लेकर के प्रदर्शन करके मांग पत्र दिया जाएगा। ईंधन की समस्या हो या मानदेय की या बाल वाटिका का विरोध हो, तमाम अन्य मुद्दों को लेकर के प्रदर्शन करेंगे। आप सबने देखा भी कि मुख्यमंत्री यानी सी एम गांव-गांव में जाकर के आंगनबाड़ी बंद करने के बारे में लोगों से हाथ खड़े करवा रहे हैं और एक तरफ आंगनबाड़ी बंद करने के लिए नई-नई पॉलिसी बना रहे हैं। अगर आप नहीं लड़ोगी तो लिख लो दो हज़ार चौबीस तक आंगनबाड़ी सेंटर नहीं बचेंगे। इस तरीके से एक ये मैसेज हरियाणा राज्य में वायरल हो रहा है। इसके पीछे की सच्चाई ये है क्योंकि अभी कुछ दिन पहले हरियाणा के मुख्यमंत्री जी ने जो है वहां पर जनता के सामने गांव-गांव जाकर के इस तरीके से उनका एक जो बयान आया था जिसमें आंगनबाड़ी सेंटर कौन कौन चाहता है कि बंद कर दिए जाएं, खत्म कर दिए जाएं, इस तरीके से पूछ रहे हैं, जिसमें काफी जनता ने सबने हाथ खड़े किए खुशी से। और यहां पर मुख्यमंत्री ने उसमें जो कुछ कहा है आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। ऐसी खबरें हरियाणा में चर्चा का विषय है और यही एक कारण है कि लोगों के मन में आंगनबाड़ी सेंटरों के बंद होने, खत्म होने और उनके आने वाले फ्यूचर को लेकर के अब चिंताएं बढ़ रही हैं। तो हमारा सभी बहनों से और खास तौर पर सरकार से निवेदन है कि इस तरह के जो है जो भी बयान होते हैं या इस तरह का जो भी जो है मामला होता है, इन पर थोड़ा अंकुश लगाया जाए, क्योंकि इस तरह से अगर बयानबाजी होगी, ऐसे कुछ होगा तो हजारों की तादाद में आंगनबाड़ी बहनों को इसका मानसिक तनाव झेलना पड़ेगा। वहीं दूसरी तरफ आपको पता है आ, केंद्र सरकार द्वारा कई योजनाएं चलाई जा रही हैं जिसके तहत आंगनबाड़ी बहनों आप सबको जो है कई कार्य हैं जो भारत सरकार के स्तर से कराए जाते हैं और ये योजना कोई राज्य सरकार के स्तर की तो है नहीं, केंद्र सरकार से प्रावधानित थी। तो ऐसे में आंगनबाड़ी सेंटर को खत्म करना मेरी समझ से तो परे है, लेकिन सरकार के पास सैकड़ों तौर तरीके होंगे, जैसे कि मुख्यमंत्री जी ने इस वीडियो में साफ साफ बोला था, जिसको मैंने सोलह अप्रैल को आपको दिखाया भी था। उसमें वो साफ कह रहे हैं कि यदि पोषाहार लाभार्थियों को नहीं पहुंचाएंगी, अगर जो है शिकायतें आएंगी तो ऐसे में सेवा समाप्ति उनकी कर देंगे और फिर आंगनबाड़ी सेंटरों को मुझे बंद करना पड़ेगा। तो इस तरीके से हवाला उन्होंने दिया था पोषाहार वितरण का, जिसके आधार पर बोला था। अभी फिलहाल इन चीजों को काफी बहनें जो है यहां पर चिंता के तौर पर देख रही हैं। छब्बीस अप्रैल को सभी ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुंचे। स्थान हरियाणा के सभी जिला सचिवालय, समय दस बजे सुबह। बहनों चाहे आपस में कोई भी मतभेद है, सब कुछ भुला करके आंदोलन में ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुंचे। और इस तरीके से आपकी बहन छोटा गहलवात और एक ये मैसेज सोशल मीडिया पर वायरल होकर के ऑल इंडिया तक पहुंचा। मैं यही कहना चाहूंगा, ऐसे मैसेज का अभी आप जो है यहां पर, क्योंकि ये कोई यूनियन के लेटर पैड में ये बातें समाहित नहीं की गई हैं कि ऐसा ऐसा होगा या ऐसी संभावनाएं हैं, तो अभी महज ये वायरल खबर है और इसीलिए ऑल इंडिया इस खबर की पुष्टि नहीं करता। लेकिन मुख्यमंत्री जी ने जो कहा है जनता के सामने, उसका सच्चाई वीडियो आपको जरूर दिखाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए। वहीं अभी और भी इन मुद्दों पर चर्चा करेंगे, उससे पहले आपको बता दें रंजना गुप्ता बहन है, उत्तर प्रदेश के मऊ जिले से आती हैं। उन्होंने एक दुखद संदेश भेजा है। देवरिया में गर्मी में सर्वे कर रही आशा बहू के साथ एक हादसा हुआ, तबीयत बिगड़ी और उनका निधन हो गया। तो बड़ी ही दुख की बात है, भीषण गर्मी में आशा बहू की तबीयत बिगड़ी और मौत हो गई। गौरी बाजार का यह मामला है, हिंदुस्तान में प्रकाशित हुआ है। कड़ी धूप में निकलने से बचें, खुद का करें बचाव, इस तरीके से आर्टिकल आया।
गौरी बाजार में भीषण गर्मी से एक आशा बहू की तबीयत बिगड़ गई। जिला अस्पताल से रेफर होने पर मेडिकल कॉलेज में इलाज के दौरान उनकी डेथ हो गई। गौरी बाजार के बरदगोनिया निवासी मेवाती देवी सैंतालीस साल की थी। पत्नी रामकेवल निषाद आशा बहू के रूप में कार्य कर रही थी। बताया जाता है कि लगातार सत्रह अप्रैल से कड़ी धूप में संचारी रोग नियंत्रण के प्रति लोगों को जागरूक कर रही थी। स्कूली बच्चों से लेकर घर घर जाकर लोगों को संचारी रोग के लक्षण और बचाव के उपाय को बता रही थी। इसी बीच हीट स्ट्रोक की शिकार हो गई। शुक्रवार सुबह तबीयत बिगड़ने पर आशा बहू को परिवार लोग लेकर सी एच सी पहुंचे। सी एच सी और जिला अस्पताल से रेफर होने पर मेडिकल कॉलेज में इलाज के दौरान शाम को उनकी डेथ हो गई। आशा बहू की मौत पर आशा कार्यकर्ताओं में शोक की लहर दौड़ गई है। उधर पति बाहर कमाने गए हैं, इधर आशा बहू की डेथ से जो है घर में कोहराम मच गया। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही चिंता का विषय है। सरकार जिनके लिए सब चीजें कर रही है वो तो घर में रहते हैं, अब उनको जागरूक करने के नाम पर सरकारें ऐसे अभियान चलाती हैं और ऐसे में जो बेचारे इन कामों में लगे हैं आखिर उनके ही ऊपर मौत का संकट मंडरा रहा है। ऐसे भीषण गर्मी में इसी तरीके से वहां पर वो शिकार हो जाते हैं। तो आप सब बहनों, हमारी आंगनबाड़ी वर्कर भी इसी कार्य में लगाई गई हैं, इसीलिए ऑल इंडिया को भी इनकी चिंता बनी रहती है। मैं चाहूंगा विभाग से कि यहां पर ऐसे कामों को थोड़ा समय से पहले कराया करें। जागरूकता के लिए कई तरह के प्रोग्राम हैं, एडवर्टाइज भी गवर्नमेंट करा सकती है। हर कोई मोबाइल, टीवी सब जगह बैठता है वहां पर, लेकिन वही बात है, सरकार को पैसे खर्च करने पड़ेंगे क्योंकि प्रमोशन फ्री नहीं होते हैं। एडवर्टाइज जो होता है वो प्रमोशन, वो सब जो है उसके लिए पैसा लगेगा और गवर्नमेंट यहां पर आंगनबाड़ी और आशा बहनों के थ्रू इन सब कार्यक्रमों को बिना पैसों के करा रही है। भले ही आशा बहन को संचारी रोगों का पैसा मिलता हो, लेकिन आंगनबाड़ी बहनों को नहीं दिया जाता। ऐसी जानकारियां बहुत सी बहनों ने बताई हैं। इधर रंजना गुप्ता बहन मऊ से एक ये दुखद समाचार। तो आप सब बहनों को ऑल इंडिया की यही सलाह है कि इस तरह के कार्यों को सुबह के टाइम पर अपना कर लें, बेटर रहेगा। फोटो खींच लें आराम से। इतना हर कोई जानता है गर्मी से बचना है। अब किसी को पकड़ करके तो ये लोग बैठी नहीं रहेंगी, तो इतना तो सबको आता है कि भीषण गर्मी है, बाहर नहीं जाना है, लू लग जाएगी, संचारी रोगों से बचना है, साफ सफाई बरतना है। इतना समाज अब पढ़ा लिखा हो चुका है, लेकिन फिर भी ऐसे कार्यों की वजह से आप देखिएगा बेचारी एक आशा अब हम सबके बीच में नहीं रही। इधर आपको बता दें हरियाणा से एक और हमारे पास लेटर पहुंचा है। दरअसल व्हाट्सएप पर यह संबंधित है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका यूनियन हरियाणा, रजिस्ट्रेशन नंबर उन्नीस सौ छियानवे, और इस तरीके से ये बताया जा रहा है scheme workers federation of India. तो इसमें लिखा गया है, गत दिनों आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका यूनियन हरियाणा संबंधित और राज्य कमेटी की बैठक में अनेक महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं। सत्ताईस अप्रैल को ग्यारह बजे ये जंतर मंतर पर अपना धरना आयोजित करके हरियाणा आंगनबाड़ी कार्मिकों के संबंधित मांगों को उठाएंगे। तो अभी आपने देखा एक जगह कब होगा, छब्बीस को लिखा गया, इसमें सत्ताईस को लिखा गया। ऐसे ही अलग अलग जानकारियां धरनों से रिलेटेड हैं और यहां पर जो मांगे लिखी गई हैं उनमें कहीं पर भी इन चीजों का जिक्र नहीं है कि हरियाणा में सेंटर बंद हो जाएंगे, आंगनबाड़ी खत्म हो जाएंगे, और ऐसा कुछ वहां पर नहीं दर्शाया गया। इसीलिए ऑल इंडिया कहता है कि ऐसी चिंता के विषय को अभी थोड़े समय के लिए आप इग्नोर करें और अपने विभाग सरकार से अपना जो संवाद है उसको ठीक बनाए रखें ताकि इस तरह की कोई भी घटनाएं आगे ना आए। केंद्र सरकार प्रधानमंत्री वर्ष दो हज़ार अठारह में आंगनबाड़ी कार्मिकों के लिए पंद्रह सौ, सहायिका के लिए सात सौ पचास रुपया मासिक वृद्धि का भुगतान हरियाणा सरकार से कराएं। यानी जो अठारह में मोदी जी ने बढ़ाया था वो हरियाणा सरकार नहीं दे रही, जिसके लिए भुगतान करने की बात यहां पर अब कही जा रही है, बहनें इसकी मांग कर रही हैं। वहीं सरकारी कर्मी के दर्जे की भी मांग है और आंदोलन के दौरान काटा गया पचहत्तर परसेंट मानदेय भी बहनों को दिया जाए। न्यूनतम वेतन छब्बीस हजार की बहनें मांग कर रही हैं, ग्रेजुएटी लागू की जाए, रिटायर होने पर पांच लाख रुपया इकट्ठा एकमुश्त यानी पैसा दिया जाए, दस हजार मासिक पेंशन दिया जाए। इस तरह से ये सब बहनें अपना आवाज को उठा रही हैं। और यहाँ पर कृष्णा मंडाना है राज्य प्रधान, पुष्पा दलाल है महासचिव, और ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका यूनियन हरियाणा। इस तरीके से एक ये व्हाट्सएप पर और मेरे पास मैसेज पहुंचा। वहीं दूसरी तरफ हरियाणा में इन दिनों जो अखबारों में चीजें निकल रही हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। शिक्षा विभाग की नई नीति में प्राइमरी एवं मिडिल स्कूलों को विकसित करने की योजना। और मैं आपको बता दूं, मैंने जो हरियाणा में लेटर निकला था इसी से संबंधित वही चैनल पर मैं दिखा चुका हूं। अगर आपको और अच्छे से जानना है तो पिछले वीडियो को देख लीजिएगा, उसमें मैंने सारी चीजों को बता रखा है। सरकारी आदेश के मुताबिक एक सौ बयालीस स्कूल अब बनेंगे बाल वाटिका, चार स्टेज में बांट करके होगी बच्चों की पढ़ाई। तो मैंने सारे पैटर्न वहां पर समझा दिए हैं, आप देख सकते हैं। आंगनबाड़ी बहनों, जो आंगनबाड़ी के बच्चे हैं उनको कौन पढ़ाएगा, उसके लिए जो है शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। इसी समस्या को लेकर के, इसी चिंता को लेकर के हरियाणा में आंगनबाड़ी बहनें परेशान हैं। ऊपर से सरकार के जो बयान आ रहे हैं, जैसे मुख्यमंत्री जी ने गांव में जाकर के बोल दिया आंगनबाड़ी को खत्म करने, बंद करने को लेकर के हाथ खड़े करवा रहे हैं। इसी सब जो है चीजों के चलते हरियाणा में आंगनबाड़ी बहनों में एक चिंता की लहर दौड़ रही है। मैं कहना चाहूंगा इसको लेकर के बहनों को जो है कुछ राहत की खबर सरकार की तरफ से दी जाए ताकि वो इन चीजों से बाहर आए। जैसे कि आंगनबाड़ी के बच्चे बाल वाटिका में आंगनबाड़ी बहनों को पढ़ाने दिए जाए, उनके बच्चे हैं, उनका अधिकार है, उनको कार्य सौंपा जाए, जैसे तमाम राज्यों की सरकारें सौंप रही हैं। यू पी सरकार ने भी सौंपा है और बहुत सी राज्य जो है राज्य सरकारों ने सौंपा है। और आंगनबाड़ी बहनों का आगे फ्यूचर को लेकर के इसीलिए उनकी जो चिंताएं हैं वो भी कम हो जाएंगी। इधर आप देख सकते हैं हरियाणा में एक ये लेटर यूनियन का छब्बीस चार तेईस इसमें डेट पड़ी है। जैसा कि आप देख सकते हैं गलत डेट पड़ी है, अभी बाईस अप्रैल हुआ है और यहां पर छब्बीस अप्रैल दर्शा दिया गया। ऐसे में आप देख सकते हैं ये विषय है सामूहिक मांग पत्र का। माननीय आयुक्त एवं सचिव महोदय महिला बाल विकास विभाग हरियाणा सरकार के लिए ये सब यहां पर टाइप किया गया। तो फिलहाल मैं इसको क्या बताऊं, उसमें तो डेट ही गलत है, बाकी वही बहनों की मांगे हैं जो मैंने आपको अभी कुछ बताई हैं, वही सब चीजों को लेकर के। बाकी देखिएगा उन्नीस सौ पचहत्तर से आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के द्वारा तीन से छह वर्ष की आयु के बच्चों को अनौपचारिक शिक्षा दी जा रही है। इसीलिए नई शिक्षा नीति के अनुसार मौजूदा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को बाल वाटिका में छात्रों को अनौपचारिक शिक्षा यानी पढ़ाने की जिम्मेदारी दी जानी चाहिए, क्योंकि वे अनौपचारिक शिक्षा प्रदान करने में अत्यधिक अनुभवी हैं। छोटे छात्रों की अनौपचारिक शिक्षा के साथ न्याय करने के लिए नए शिक्षकों जे बी टी इनको जिम्मेदारी नहीं दी जानी चाहिए। तो बहनें मांग कर रही हैं हरियाणा में कि आंगनबाड़ी बहनों को ही तीन से छह वर्ष के उनके बच्चों को पढ़ाने का मौका दिया जाए। इसके लिए अलग से शिक्षकों की तैनातियां ना हो, किसी और को ये कार्य ना सौंपे जाएं इस तरीके से, क्योंकि ये बहनों का अधिकार है। सहायिका, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सुपरवाइजर, सी डी पी ओ, D P O, इनके रिक्त पदों को तत्काल प्रभाव से भरा जाए। इस सब चीजों को लेकर के बातें हो रही हैं। और दो हज़ार अठारह से लंबित पोशाक का मानदेय यानी वर्दी के भत्ते को लेकर के भी बहनों ने यहां पर अपना लिखा है। स्मार्टफोन दिए जाएं, जिसकी भी बहनें मांग कर रही हैं। केंद्र सरकार, राज्य सरकार द्वारा दिया जा रहा वेतन आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को असुविधा से बचाने के लिए एक साथ एक ही तिथि पर दिया जाए, अलग अलग ना दिया जाए। तो यही सब चीजें हैं। इन्हीं सब मांगों को लेकर के बहनें वहां पर प्रदर्शन करने वाली अपनी मांग पत्र को सरकार को सौंपेंगी। फिलहाल के लिए आप सब भाई बहनों का इस बारे में क्या कहना है कमेंट में जरूर बताइएगा। वहीं दूसरी तरफ यहां पर आप देख सकते हैं हरियाणा से ही बहन है जिन्होंने जानकारी ऑल इंडिया को भेजी। अब इधर देखिएगा उत्तर प्रदेश में बताया जा रहा है कि यदि किसी भी कार्यकर्ता, सहायिका, सुपरवाइजर दस्तक अभियान या विभागीय कार्य में लापरवाही करती पाई गई तो यहां पर जो है उनका कार्रवाई उनके ऊपर कठोर की जाएगी इस तरीके से। और वहीं दूसरी तरफ आपने देखा बेचारी एक आशा कार्यकर्ता इन्हीं दस्तक अभियानों के चलते हीट वेव का शिकार हो गई। दूसरों को जागरूक कर रही थी, लू से बचने के लिए सिखा रही थी और खुद ही लू की चपेट में आ गई। और ऐसे में यहां पर उल्टे कार्रवाइयां भी कई जगह हो रही हैं इन्हीं सब कारणों से। आप देखिएगा ये जागरण में महाराजगंज जिले का मैटर प्रकाशित हुआ था। अठारह आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को इसके लिए नोटिस दिए गए। यही संचारी रोगों को लेकर के जो है जागरूकता फैलाने के नाम पर जो लापरवाही हुई उसमें अब आप सोचो इस कार्य के लिए, ये कार्य है स्वास्थ्य विभाग का और इसके लिए ना तो आंगनबाड़ी बहनों को चवन्नी जो है विभाग देता है ना कुछ, फिर भी काम कराता है, ना कर पाए तो मानदेय भी काटता है, यानी नोटिस भी उनको जारी इस तरह से कर दिए जाते हैं, कार्रवाइयां भी की जाती हैं। अब ऐसे में ये चिंता के विषय हैं और एक तरह से मान लीजिएगा मानसिक तनाव कार्यकर्ताओं महिलाओं को ये दिया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ एक बेचारी आशा कार्यकर्ता ने जान तक ऐसे मामले में गंवा दी। वहीं दूसरी तरफ आप देखिएगा गर्भवती महिलाओं और बच्चों के विकास में स्टाफ की कमी बाधा है, सुपरवाइजरों का भी टोटा यहां पर देख सकते हैं। यह हरियाणा के चंडीगढ़ में राज्य ब्यूरो में प्रकाशित हुआ है मामला।
हरियाणा में जो खाली पद हैं, स्वीकृत पद हैं, उनके बारे में जान लो। तो इसमें आपको बता दें सुपरवाइजर के एक हज़ार सोलह कुल पद हैं, जिनमें से छह सौ सत्तासी पद भरे चल रहे हैं और तीन सौ उनतीस पद खाली चल रहे हैं। ऐसे ही आप देख सकते हैं यहां पर इस तरीके से ये चीजें दर्शाई गई हैं। और आगे ले चलते हैं, कुछ और बताना चाहेंगे। आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं। धन्यवाद दोस्तों।